नमस्कार दोस्तों मैं हूं आमेड और आप सीख रहे हैं Photoshop का Complete Course वेभी Certificate के साथ अगर आपको नहीं पता है कि ये Photoshop Course करने के बाद आपको Certificate कैसे मिलने वाला है तो Certificate कैसे मिलेगा इस चीज का जो वीडियो है, उसका लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको दे दिया है आप उस वीडियो को जाकर के ज़रूर देखिएगा और साती सात आप इस वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजे और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमाई चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और अपने दोस्तों में इस को जरू से शेर करिएगा तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं So students, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसे important topic के बारे में जिसको जानना आपके लिए बहुत जवरी है और सीखना भी बहुत जवरी है क्योंकि मुझे लगता है कि अगर आप कहीं भी interview के ले जाएंगे तो हो सकता है कि वो interviewer आप से वही चीज बनवाए जो कि आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ जैसे कि समझे यहाँ पे आज कल का जो यहाँ पे मोहल चल रहा है अभी वो चल रहा है एक तरह किसे digital marketing का ठीक है समझे यहाँ पे digital marketing का जो दौर है वो चल रहा है और Digital Marketing के अंदर क्या होता है आप Social Media के उपर क्या करते हैं अपने कई सारे Post जो होते हैं उसको करते हैं ठीक है आप किसी भी कंपनी में चले जाएगा उसका Facebook पेज होगा उसका Insta पेज होगा ये सारी चीजे उसकी जो Social Media Profile है वो सारी आपको बनीवी मिल जाएंगी ठीक है अब अगर आप जाते हैं Graphic Designing की Post के उपर उसके पास काम करने के लिए तो वो Simple सबसे पहले आपको ये बोल सकता है कि आपको क्या करना है पर सभी Social Media Platform को Handle करना है ठीक है? Handle वो आपसे कैसे करवाएगा? वो आपको कहेगा कि आपको Daily की एक Post बनानी है और उसके सभी Social Media Platform के उपर डालनी है ठीक है? तो यहाँ पे आपको Photoshop के अंदर जो Post होती है वो बनाना आना चाहिए तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको वही Post बना के सिखाने वाला हूँ कि आप Post को Photoshop के अंदर कैसे बनाएंगे ठीक है? और जो आज की मैं यहाँ पे Post बनाऊंगा वो एकदम Live पैटर्न के उपर काम से रिलेट करती होगी ठीक है? जैसे कि आप यह समझे आपने कुछ दिन पहले जब हमारा यह Photoshop 7.0 का कोर्स जब स्टार्ट हो रहा था Live ठीक है? यूटूब के उपर तो आपने मेरा एक Community Post देखा होगा जिसमें लिखा था Photoshop 7.0 कोर्स Live on 5 No.2022 ठीक है? तो वो पोस्ट जैसे कि आपने देखा था तो यहाँ पे उस पोस्ट को actually मैंने Photoshop में ही बनाया था ठीक है? यहाँ पे वो पोस्ट जो थी वो हमने बनाई थी ठीक है? वो किसलिए बनाई थी आपको बताने के लिए कि 5 No.2022 है हमाई Photoshop 7.0 की जो Live Classes है वो यूटूब पे चाल यूटूब के से बनाया? उसमें क्या सोचा? कहां से inspiration ली? क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ जो design है वो बनानी के लिए आपको बहुत साई inspiration लेनी पड़ेगी कि आप कैसा बनाये तो अच्छा दिखे यह साई चीजे ठीक है? तो वह साई चीजे मैं इस वीडियो में सिखा दिया जाएगा कि बता दिया जाएगा ऐसे बनाना है वैसे करना है यहां क्लिक करना है सब हो जागा यह नहीं बताया जागा भी है क्यों क्लिक करना है उससे होता क्या चीजे है ठीक है? तो यहां पर हम साई चीजे A to Z बात करने वाले हैं ठीक है? तो सबसे पहले मैं आपको बता हूँ, अगर आपको inspiration लेना है तो आप एक website में आपको suggest करता हूँ जिसका नाम है freepick.com ये google search करे लिजेगा freepick, ठीक है? कुछ इस तरीक से पहली website मिल जाएगी open कर लिजेगा, ठीक है? यहाँ पर आपको बहुत सारे ऐसे design मिल जाएंगे, जिसे देख करेंगे कि आप सीख सकते हैं, काफी साइच चीजे ठीक है? जैसे कि मैं आपको बताता हूँ अभी हमें क्या गरना है, एक post यह वाली बनानी है, कि हमारा जो photoshop sendpoint zero course है, वो कब start होने वाला 5 November को, ठीक है? इसी से related हमें post बनानी है, ठीक है? तो अब हम मैं क्या करूँगा, यहाँ पर कुछ उस से related यहाँ पर search करूँगा, थोटे से designs वगयरा, कुछ इस तरह कीगे तो यहाँ पर मैं आपको एक keyword बताता हूँ, उसको search करिएगा बहुत अच्छे-च्छे design आपको देखने को मिलेंगे आप यहाँ लिखिएगा, super sale ठीक है? मैं अपने experience से आपको बता रहा हूँ यहाँ इस चीज को, ठीक है? क्या search करेंगे? Super sale बस, enter करिएगा यहाँ पर इतना लिख रही कि आपको एक से एक design यहाँ पर देखने को मिलेंगे यह देखिए एक design यह देखिए एक design यह देखिए यह super sale वाला design देख रहे है यह वाला देखिए यह सब आप photoshop के अंदर shapes की मदद से बना सकते हैं ठीक है? अगर इसको नहीं बनाना आपको तो आप simple एक काम कर सकते हैं इस image को download करिए इसके अंदर जो देखिए text लिखा है ना super sale इसको आप हटा दीजे और आप जो text अपना लिखना चाहते हैं लिख दीजे क्या दिखाते हैं ठीक है? इसमें कोई problem नहीं है काफी सारे जो भी graphic designers होते है वो एकदम starting से नहीं बनाने लग जाते हैं यह साही चीजे अब यह साही चीजे आपको bunny बनाई जब मिल रही है simple आप इसमें editing करिए photo edit करना मैंने आपको already सिखा ही रखा है ठीक है? देख पा रहे हैं आपे कितने सारे आपको यहाँ पे अच्छे अच्छे design वाले यहाँ पे आपको posters दिख जाएंगे, banners दिख जाएंगे यह देखिए कि यह भी है mega sale offer यह भी है flash sale यह भी है आप चाहें तो यह flash sale यहाँ से delete करें कि अपना जो लिखना चाहें वो लिख सकते हैं तो सबसे ज्यादा काम मुझे यह लगता है कि आपको post बनाने के लिए दिया जाएगा और interview में भी आपसे post बनाने का एक टेस्ट लिया जा सकता है कि आप कितना creative हो तो अगर आपको अपना mind बहुत ही जादा creative बनाना है तो आपको simple इस website पर आके देखना पड़ेगा इनके designs देखने पड़ेंगे आपको कमसकुम एक घंटा मतलब इस पर देखना पड़ेगा क्योंकि design यहाँ पर देख लिजे बहुत सारे देखिए कि यह है super offer, big sale, यहाँ पर आप big sale हटा सकते हैं आप इस photo को download कर लिजे और big sale को आप erase कर दीजे ठीक है अगर नहीं आता तो मैं बता दूँगा बाकी बहुत easy है आप lasso tools select कर लिजे और foreground में यही वाला color लेदी जो इसके background में है और alt के साथ backspace दबा देंगे तो यही color उस selection में fill हो जाएगा जिसके कारण यह जो है big sale लिखावा delete हो जाएगा तो काफे साही चीजे यह देखो यह वाला कितना अच्छा लग रहा है super sale best offer मतलब यहां पर देखो background भी एकदम perfect है और काफे साही चीजे यहां पर आपको देखने को मिल रही होंगी ठीक है और भी देखिए मैं यहां पर sale banner सर्च कर लेता हूँ एक बार तो द इससे related देखो आपको यहां पर images मिल जाएंगी और बहुत ही अच्छे अच्छे design यहां पर देखने को आपको मिल जाएंगे ठीक है जिसे देखके आप inspiration ले सकते हैं और मतलब same आप नहीं बनाना है आपको इससे सीख करके इसका design देख करके थोड़ा सा अलग बनाने की live on 5 November 2022 की जो post है उसको बना के दिखाने वाला हूँ कि मैंने कैसे बनाया था इसको ठीक है तो चलिए सबसे पहले मेरे को बनाने के लिए तो एक background चाहिए क्योंकि यहां पर देखिए जो यह सारे आप देख पारें coming soon इसको मैं अभी फिलाल use नहीं करने वाला हूँ क्योंकि कि मैंने already आँसोच लिखा है कि कैसा मेरे को बनाना है ठीक है तो आप भी इस तरीक से इसको देख कर कि इन सब को आप सोच सकते हैं कि मेरे को कैसा बनाना है और ज़रूर नहीं है कि एक ही बार में आपका जो design होगा वो perfect बन जाएगा ठीक है याद रखेगा इस बात को perfect एक बार में कुछ भी नहीं होता है उस पर एक बार आप इसको लगा कर देखना मतलब मैं आपको उता रहा हूँ जैसे क्या होता है कि हम लोग जब कोई भी banner या post वगरा बनाते हैं तो उसका background एक बार चेंज करके देखते हैं कि यह background इस पर कैसे लगेगा अच्छा लग रहा ह तो ऐसा सभी की साथ होता है starting calendar क्योंकि अब beginner हो बट कोई दिक्कत नहीं है धीर धीर आपको एक idea लग जाएगा experience हो जाएगा तब आपको तो आप कोई भी banner आपको यह भी पता चल जाएगा अब यह कौन से font यूज करने चाहिए कौन से font कहां यूज करना चाहिए कैसा use होत होता है और कौन से font मैं use करूंगा तो अच्छा लगेगा और भी बहुत साही चीजे हैं जैसी कि देखो यहाँ पर यह coming soon लिखा है इसके side में थोड़ा सा नहीं से triangle से बना हुआ है और यह triangle का effect देख लो कितना गजब यहाँ पर देखने का लग लग रहा है यहाँ line जो दे attractions related ही इसका background भी देखी है आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो यह थोड़ी थोड़ी चीजे हैं जो कि आपको धियान में रखनी है ठीक है तो चलिए फिलहाल के लिए हम start करते हैं यहाँ पर बनाना Photoshop course का जो live banner था announcement banner उसको ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या abstract background तो देखे मैंने यहाँ पर search कर लिया red black abstract background और यहाँ पर मैं बतातु हूँ यह abstract क्या है abstract का मतलब थोड़ा सा खुद से बना हुआ मतलब designed background में कुछ चाहिए यहाँ पर ठीक है तो देखे काफी सारे यहाँ रहे है red और black से related यहाँ पर background तो मैं एक काम करता हूँ यह वाला जो background देख रहे हैं इसको मैं यहाँ पर ले ले लेता हूँ simple download के button पर आप लोग click करेंगे फिर उसके बाद free download के button पर click करेंगे तो यह वाला जो background है automatically आपके computer में download हो जाएगा फिलाल मैं इस अभी image को download नहीं करूँगा कि मैंने इस image को already download करेके रखा हूआ है ठीक है यह देखिए यहाँ पर downloads के अंदर यह रहा देखिए यह रही image ठ format में इस पर right click करेंगे एक strict 2 पर click करेंगे तो simple क्या होगा कि यह एक folder में कुछ इस तरीके से open हो जाएगा फिर इसके अंदर आपको यह photo जो है वो मिल जाएगी ठीक है तो चलिए इस photo को हम insert कर लेते हैं अपने photoshop में और इसको insert कैसे करोगा देखो बहुत सारीके insert करने कि अब चाहें तो drag and drop करके भी ऐसे यहाँ पर इसके अंदर insert कर सकते हो photo को ठीक है तो यह एक photo हो गया और मैं देखिए एक चीज और बता दूँ और मैं चाहता हूँ जो भी मैं post मनाऊं वो एक square में होनी चाहिए किसमे square में यह देखिए यह जो अभी photo है किसमें rectangle में है लेकि मेरे को square में post बनानी है तो उस case में मैं क्या करूँगा है file में जाके new file लोंगा और उसका width और height मैं यहाँ पर pass out कर दूँगा तो मैं यहाँ पर फिलाल उसकी width है वो रखने वाला हूँ 1000 pixel और height रखने वाला हूँ 1000 pixel ठीक है यहाँ पर pixel select कर रखा है मैं इस वीसे pixel में ले र resolution यहाँ पर रख सकते हैं 300 का कोई problem नहीं है वैसे 72 भी रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है 300 जो रखा जाता है वो अगर आप बड़े banner वगदर कोई print कर दें तो वहाँ पर रखें बाकी 72 भी रखेंगे न चलेगा कोई problem नहीं है ठीक है मैं इसको okay कर देता हूँ यहाँ द ना लिए 1000 बार 1000 पिक्सल का ठीक है अब मैं क्या कर दूँगा जो बैग्राउंड देखते हैं सिंपल इस बैग्राउंड को यहाँ से उठाऊंगा ड्राग और ड्रॉप कर दूँगा ठीक है और अब इसका में पास कोई भी काम नहीं है तो मैं इसे इसे कट कर दूँगा ठ के साथ T बैटन दबाएंगे ठीक है तो क्या होगा आपकी इमेज सेलेक्ट हो जाएगी तरीके से चोटा बड़ा कर सकते हैं ठीक है और इसको पूरा ऐसे चोटा करने के लिए आप क्या करेंगे सिंपल कंट्रोल से 0 बटन दबा देंगे तो पूरा यह इमेज आपके कुछ ऐसे एक कर देता हूं यहान पर ठीक है इachten कुछ इस तठीक है से देख लिए मैं किस तरही ठीक कर रहा हूं थोड़ा-बढ़ा कर लिता हूं कंट्रल फ्लास बटन दबा कर करके और देख लेते हैं सेंटर में है कि नहीं bucky कुछ इतना ओना लगच मुझे लगता का area था वो यहाँ पर एक टेक से crop हो गया वो नहीं आया ठीक है अब हमें यहाँ पर क्या करना है जो देख रहे ने लिखा currently offline इस इस जो भी यह design बनाए इसको हमें हटाना है तो हटाना काफी easy है आप भी यह बात को जानते हैं simple मैं यहाँ पर क्या करूंगा lasso tool लोंगा ठीक है और इस पूरे को इस तरीके से select कर लोंगा कुछ इस तरीके से देख लिए कैसे मैं select कर रहा हूं और यहाँ पर देख लिए कौन सा color fill हो रखा है black color पूरा का पूरा fill हो रखा है ठीक है तो simple मैं क्या करूंगा यहाँ पर foreground color मे इसी color को यहीं से pick कर लूँगा अच्छा black नहीं है यह देखो यहाँ पर blue color है देखो हलका dark blue color है ठीक है शायद आपको black दिख रहोगा बटे black नहीं है dark blue देखो जब मैंने यह पिक किया तो मेरे को पता चला ठीक है तो आप भी क्या करना ऐसे pick ही करना तो ज़्यादा बेटर रहेगा ठीक है अब आप चाहें तो alt के साथ backspace बटन दबाईए तो यह remove हो जाएगा ठीक है हमने alt के साथ यहाँ पर backspace का जो button दबा दिया जिससे कि क्या हो गया यह सब कुछ यहाँ पर same color का हो गया ठीक है course live on 5 November ठीक है तो चलिए लिखते हैं सबसे पहले मैं यहाँ पर text rule ले लेता हूँ ठीक है click करूँगा single देखे सिफ मैंने click किया है कुछ ऐसे बनाया नहीं है drag नहीं किया simple click किया है ठीक है मैं यहाँ लिखता हूँ simple photoshop ठीक है p h o t o अभी मैं लिख रहा हूँ लेकिर यहां पे आ नहीं रहा है किवह नहीं आ रहा है क्या कि इसकी जो color जा भॉथ जा रहिए डीक है मैं select करिए जहां और यहां से इसका color white कर लेता हूँ ठीक है तो मैंने select कर लिया फोटो लिख दिया है मैंने अब लिखता हूँ शॉप शॉप फोटोशॉप ठीक है चेक करूँगा इसको पहले मैं यहाँ पर और इसका साइस छोटा करूँगा तो पिक टूल लिया मैंने इसको इस तक से कि आप कौन सा फॉंट रखना चाहते हैं बाकि जो यहाला फॉंट अभी हम देख रहे हैं यह वाला भी बहुत अच्छा लग रहा एक तरही किसे देखने में तो फिलहाल यह देखिए कौन सा फॉंट है मैं आपको बता देता हूँ यह वाला जो फॉंट है हमारा बुक्मेन old style है और मैंने इसे bold करके रखा है और यहां पर italic कर लिया है देखो by default अच्छली यह select था bold italic ठीक है तो आप चाहें तो इसको भी रख सकते हैं कोई problem वाली बात नहीं है अगर आप कोई दूसरा font यूज करना चाहते हैं तो उसको भी कर सकते हैं जैसे कि मैं अगर दूसरा font यूज करता तो मैं यहां पर ubuntu font यूज कर ले था ठीक है ना और यहां पर आप इसे bold italic medium italic वगरा यह साही चीज़े यहां से कर सकते हैं ठीक है तो आपके उपर depend करता है आप जो रखना चाहें वह रख सकते हैं फिलाल में को तो यह अच्छा लग रहा है तो इसको हम फिलाल रख लेते हैं Photoshop 7.0 ठीक है इतना light कर लिया अब मैं यहां पर क्या करता हूं एक box बनाता हूं थोड़ा सा design देने के लिए ठीक है तो यहां मैंने देखिए कुछ इस तरीके का ऐसे इतना बड़ा box बना लिया ओके इसके इंदर by default black color है तो यहां से मैं इसका color change कर लेता हूं मैं कर देता हूं यही वाला red color जो इसमें हो रख background में हो मतलब background से match करता हूं color रहेगा तो आपकी जो post होगी वो काफी अच्छी बनने वाली है ठीक है तो इतना कर लिया अब मैं big tool लोंगा ठीक है और इसको ctrl T button दबाऊंगा ठीक है ताकि मैं इसे छोटा बड़ा कर सकूं और इसको मैं skew कर सकूं skew का मतलब क्या होता है इसे थोड़ा करने चाहता हूं italic के जैसे तो वह कैसे होगा पहले ctrl T button दबाईएगा तो ऐसा यहां पर box बनके आ जाएगा तो इसके उपर right click करिएगा और यहां देखिए आपको एक option मिल जाता है क्या skew का ठीक है ना simple बस skew पर आप click कर दीजे ठीक है उसके बाद देख skew कर लेता हूं इतना ठीक लग रहा है थोड़ा सा अगर करेंगे तो ऐसा दिखेगा अगर मैंने इसको skew कर लिया है तो मैं यह photoshop 7.0 से सीधा लिगावा अच्छा नहीं लगएगा इसको भी आपको skew करना पड़ेगा ठीक है तो photoshop while layer से select कर लो यहां से layer में जाकर के ठीक और इस पर भी ctrl T button दबाईए right click कर जिए और यहां पर skew option देख रहे है simple इस पर click कर लिजए ठीक है और इसको भी आप skew कर लिजए उतना ही skew कर जिएगा जितना नीचे वाला था थोड़ा सा आप मिला लेजएगा इस तरीक से रखके यहां देखिए ऐसे रख लेंगे न ठीक है इसको select करें कि मैं इसको पर ऐसे रख देता हूं ठीक है और इसमें लिखूंगा course ठीक है तो यह जो photoshop 7.0 वाजी layer है ना इसको select करूंगा और इसी का duplicate कर लेता हूं क्योंकि अगर मैं duplicate नहीं करूंगा तो एक दिक्कत यह आएगी ना वापस से में वो text लेना पड़ यह तो आप alt का button दबाए हुए इसको उठा करें कि ऐसे duplicate करें लिजे simple देखिए यहाँ पर duplicate हो गया यह तो आप ctrl j button दबा देंगे तो भी duplicate हो जाएगा देखिए मैं आपको करें के दिखाता हूं मैं ctrl alt z किया मैं कौन सी layer duplicate करनी है photoshop 7.0 की अब मैं इसको select किया ctrl j button दबा आप चाहें तो layer को ऐसे उठाईए और यहाँ पर ले आईए तो यहाँ पर duplicate हो जागा तो एक और हो गया मैं यहाँ पर दिखाता हूं यह देखो हो गया na duplicate तो 3-3 duplicate हो बाकी मैं एक हटा देता हूं ठीक है right click करता हूं delete कर देता हूं ठीक है तो देखिए यह वाली layer उपर व और यहाँ लिखूंगा c-o-u-r-s-e Photoshop 7.0 course इस तरही के से इसको मैं उठा लूँगा यहाँ से और इसके उपर रखना है red वाले के उपर यह तो red वाले के उपर आई नहीं रहा बताए क्यों नहीं आ रहा आपको तो पता ही होगा मैंने आपको काफे साए banners वगएरा बनान होगा तो यह इसके उपर कुछ इस तरही की से आ जाएगा ठीक है इसका size वगएर आप थोड़ा सा बड़ा करने चाहते हैं तो simple ctrl T button दबाएगा और shift का बटन दबाते हुए और इस corner से यहाँ से आप इससे बड़ा करिएगा अगर यहाँ से खीज दोगे तो फिर stretch हो ठीक है अब मेरे को यहाँ लिखना है photoshop 7.0 course live on 5th November 2022 ठीक है तो simple मैं क्या करूंगा जो यह वाला box देख रहे हैं यह red color वाला जो मैंने बना कर रखा है इसको select करूंगा और इसका एक duplicate ले लेता हूँ alt के साथ ठीक है कुछ इस तरही के से और इसको मैं थोड़ा चोटा करू है चेक कर लेता हूँ और इसको मैं रखूंगा यहाँ पे इसकी बीच ओ बीच और इसका जो color होगा उसको मैं रख दूँगा टबल किक करूंगा यहाँ पे और इसका color मैं कर दूँगा white ठीक है white क्यों कर रहा हूँ अभी पता चल जागा थोड़ा से design maintain करना है हमें तो इस alt के साथ इसका duplicate कर लूँगा यहाँ पे अच्छा दो तीन हो गया अच्छली double click हो गया लग रहा है तो एक खटा देता हूँ और एक रख लेता हूँ ठीक है ना अब simple इसको भी text tool लूँगा इससे select कर दूँगा इसे पूरा backspace से delete कर दूँगा इस तरही के साए text और L I V E live on okay इसका color जो होगा ना वो से black कर देता हूँ क्योंकि white के उपर white थोड़े नहीं दिखेगा black दिखेगा simple black color मैंने कर लिया check कर देता हूँ अब इसे यहाँ से उठाऊंगा और इसके उपर रख दूँगा लेकिन उपर तो आई नहीं रहा तो यहाँ से उठा लो ठीक तो ओके थोड़ा सा और चोटा करता हूँ मैं इसको live on ठीक है और यहाँ पर इससे इस तरीके से set कर देता हूँ ठीक है यह देखे चेक बटन में इसे दवा दिया है थोड़ा सा अगर आपको और बड़ा वगरा करना है थोड़ा से जूम कर लिजे और इसको सही से set कर इतना काफी है चेक कर देता हूँ ठीक है यहां live से पहले नहीं यहां पर एक circle बना के live जैसा वह मैं दिखाना चाहता हूँ live जैसा icon तो simple है यहां पर एक ellipse tool ले लीजे और shift के साथ एक circle इस तरीक से बना लीजे ठीक है पर move tool लीजे और इसे यहां पर ऐसे set कर दीजे और य कर लीजे और okay के button दबा दीजे ठीक है तो यहां पर यह तो set हो गया ठीक है अब control minus करता हूँ zoom out ठीक है तो यहां पर दीखे हमने क्या क्या लिख लिए Photoshop 7.0 course live on 5 November 2022 अब इस ही हमें लिखना है तो इसके लिए मैं यहां पर एक box लूँगा और उस ही में लिखूंगा तो जो कोईसी कोईसीज वाला जो बॉक्स देख रहे ना इसी को मैं फेसे डुब्लिकेट कर लूँगा shape 1 select कर लिया इसको देखे यह रहा ctrl-j से मैं इसका पहले डुब्लिकेट कर लेता हूँ या फिर all के साथ भी कर सकते हैं और फिर इसको उठाऊंगा जो डुब्लिकेट हो किय इसको मैं यहां से से नीचे ले आऊँगा ज्यादा नीचे नहीं लाँगा इस तरना ही नीचे लेके आऊँगा इतना ही ठीक है और यह जो live on वादा जो box है यह इसके ऊपर रहेगा और इसके बाद मैं क्या करूंगा जो इसके अंदर red color रखा है इसकी जगह मैं black color को करूं अगल अलग अलग color है यहां पर ठीक है ना ctrl T button दबाऊंगा इसको और इसको थोड़ा सा और भी मैं बड़ा करूंगा कुछ इस तरीके से ज्यादा बड़ा नहीं होगा थोड़ा सा बड़ा करूंगा कुछ इस तरीके से और यहां से check कर दूंगा और इसको थोड़ा सा नी लिएट करेंगा select करके और यहां इस तरीक से लिखूंगा 5 November 2022 ठीक है कुछ इस तरीक से लिखूंगा check करेंगा इसको इसे move tool लेके यहां पर move करेंगे set करेंगा ठीक है काफी बड़ा है 5 November को at 8 PM मतलब 7 को 8 बजे तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ text tool ले लेता हूँ फिलाल यही text tool एक काम यह भी कर सकते है जैसे कि देखिए 5 number हमने 2022 लिखाया न इसी को duplicate कर लीजे फिर इसे वही design हमें उसमें भी डालना पड़ेगा ठीक है तो मैं इसी को ऐसे duplicate कर लिया यहाँ पर इसका size control T बटन दबा के मैं छोटा कर दूँगा कुछ इतना बड़ा रहेगा और फिर text tool लूँगा इसको select कर लूँगा और delete करके यहाँ लिख दूँगा क्या लिखना है मेरे को लिखना है at 8 PM ठीक है कुछ इस तरीके से okay और इसे मैं इसे यहाँ से check कर लूँगा और इसको मैं कहाँ set कर दूँगा ठीक इसके नीचे यहाँ पर ठीक है ना तो देख लिजी सारा का सारा हमारा यहाँ पर इस तरीके से बनते जा रहा है ठीक है अब मैं इसके नीचे एक line और लिख देता हूँ join us on YouTube तो इसी को मैं duplicate कर लूँगा जो 8PM वाला है text layer alt के साथ मैंने इसको duplicate कर लिया पता है मैं यहाँ बात यह भी बता दूँ यहाँ मैं duplicate क्यों कर रहा हूँ क्योंकि एक तो design हमें सेम से मिल जा रहा है और दूसरा कि इसको हमने skew कर रखा है आपको मालू होगा हमने टेड़ा करके रखा हूँ ठीके ने skew किया हुआ है अब अगर मैं क्या करता हूँ अगर अलग-अलग text लेता हूँ और फिससे उसको skew करूँगा तो क्या होगा कुछ skew उपर हो जाएगा कुछ skew नीचे हो जाएगा एकदम perfect नहीं आएगा इसी वएश से मैं यहाँ पर सब को duplicate करके हुए चल रहा हूँ ठीक है न तो यहाँ पर जो 8pm नीचे वाल लिखा है यहाँ पर simple मैं लिख देता हूँ join us इस तरीक से join us on youtube ठीक है e-u-b-e अब मैं चाहता हूँ जो youtube है इसका color change हो तो youtube को ऐसे select कर लिजेगा और यहाँ आपसे इसका color जो है वो red color इस तरीक से मैं यही वाला कर लेता हूँ select करेंगे तो change कर लिजेगा ठीक है न और इसे मैं check कर दूँँगा इसको आप यहाँ पे center में रख लिजेगा कुछ इस तरीक से join us on youtube ठीक है इतना काफी है control minus करता हूँ देखता हूँ कैसा दिख रहा है देख लिजे एकदम perfect यहाँ पे आपको यह देखने को मिल रहा है ठीक है न अब इसके अंदर हम कुछ चीजों को और भी ज्यादा enhance कर सकते हैं अब इसको आप enhance कैसे करोगे वैसे देखा जाए तो एकदम perfect बन चुका है इसको enhance करने के लिए simple आप इसके अंदर bevel and emboss का use कर सकते हो ठीक है bevel and emboss का use आप कैसे करोगे जर वो देखो है उससे क्या आपको देखने को मिलता है effect वो भी मैं आपको बताता हूँ ठीक है तो सबसे पहले जो photoshop लिखा है न 7.0 इसको select कर लो ठीक है तो मैं इसे zoom कर लेता हूँ थोड़ा सा ताकि आपको इसके अंदर जो भी हम effect डाले वो अच्छे से दिखाई दे ठीक है तो अब यह वाले लेयर कौन सी है नहीं बता तो इसी के उपर माउस रखो राइट क्लिक करो और photoshop 7.0 दिख जाएगा क्लिक कर लो तो देखो इसके लेयर यहां से select जो है हो हो जाएगी अब simple आपको यहां पर जाना है यहां पर नीचे देख रहे हैं यहां पर F का इस तरीके से टूल भीना है add a layer style इस पर क्लिक करिए और यहां पर देखिए आपको मिल जाएगा bevel and emboss का option simple इस पर क्लिक करिए ठीक है इस पर जैसे हमने क्लिक किया यहां देखिए इसके अंदर नीचे से इस तरीके से थोड़ इसी जो shadow है वो आपको देखने को मिल रही है अगर मैं 5 का भी size रखेंगे तो काफी रहेगा soft करना चाहते हैं तो थोड़ा सा softness को थोड़ा सा बढ़ा दीजेगा 3 तो 3 ठीक है depth कितनी रखना चाहते हो वो देख लीजेगा कम ज्यादा करके इस तरीक से तो मैं depth ज्यादा नहीं रखने वाला यहां पर 30 के राउंड काफी है देखें वापस से चला गया यह मिनिमाइस करेके maximize कर लीजे आ जाएगा ठीक है तो depth 30 नहीं 50 रख लेता हूं यहां पर 50 काफी है ठीक है inner bevel का मतलब क्या होता है अंदर से जो 3D है वो दिखाई दे अगर आप यहां से outer bevel कर देंगे तो बाहरी की side में कुछ इस तरी किसे दिखने लग चाएगा ठीक है तो depend आप पर करता है आप बाहर की side रखना चाहते हैं कि अंदर की side रखना चाहते है तो जो आपको पसंद आए आप उसको यहां पर use कर लीजेगा फिलाल मैं इसे inner bevel कर देता हूं टेक्निक यहां पर smooth ही रहने देंगे औ simple इसको मैं okay कर देता हूं और इसी चीज़ को मैं इन सब के उपर apply करने वाला हूं ठीक है अब जो यह वाला आप shape देख रहे हैं shape के उपर भी apply कर देते हैं इस चीज़ को simple इस पर click किया level and emboss पर click करता हूं ठीक है अगर इसके नहीं मैं थोड़ा सा size बढ़ा हूं तो देख कर देता हूं ठीक है अब यही चीज courses के उपर भी कर देते है courses को मैं select कर लिया right click करके courses की layer ठीक है और यहां पे भी bevel and emboss को use कर लेता हूं काफी अच्छा एक अलगी look यहां पर आपको देखने को मिल जाता है मतलब जो look है हो काफी ज़्यादा यहां पे text पर लगा लेते हैं right click करके select कर लिया text को भी और यहाँ पर मैं लगा लेता हूँ bevel and emboss को ठीक है और इसके अंतर depth सारी चीजे ठीक है okay करता हूँ तो ठीक है इस पर भी लग गया इन सब पर लग गया इन पर लगाने के जोड़त नहीं है क्योंकि जो bevel and emboss है उसी पर लगाई है जो थोड़ा से bolt दिख रहे हूँ ठीक है तो यह साही चीजे एकदम perfect है तो देख लिजए finally जो हमारा यहाँ पर एक post था YouTube community post वो यहाँ पर मैंने आपको त्यार करें के दिखा दिया है कुछ इस तरीके का और मैंने आपको बता दिया है कि आप इससे ऐसा जो बनाया है हम लोगों ने यह किस तरीके से बनाया है हमने काफी साही जो inspiration है वो ली है freepick के design से आपने देखा होगा freepicker.com पर हमने काफी साही designs देखे रहे हैं यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि अगर आप search करते हैं super sales related कुछ भी चीज़े तो उसमें आपको बहुत अच्छी अच्छी जो designs है वो देखने को मिल जाते हैं और उसी से inspiration लेकर कि मैंने भी इसको बनाया है देखें मैं आपको दिखाता हूँ super sale अगर मैं यहां लिखता हूँ यहां पर जो design है मैंने यहीं से एक तरीक से मैं आपको दिखाता हूँ एक मिट पहले देख लिए यहां पर कुछ इस तरीके का बनाया हुआ हुआ है देखरें पहले पीछे एक blue color का box है फिर उसके उपर एक इस तरीके box है फिर यहां box है फिर नीचे shop now को button है तो इस तरीके का लिखा हुआ है हम चाहें तो ऐसा भी बना सकते थे ठीक है बाकी यहां पर मैं और दिखाता हूँ आपको काफी सारी देखो mega offers यहां लिखा हुआ है कुछ इस तरीके का यह देखो यह रहा दिख रहे ह है यह नहीं कि मैंने अभी इसमें एक वीडियो में आपको यह बना के दिखा दिया बस आपने सीख लिया फिर आप ऐसे ही बनाओगे ऐसा नहीं है आप इससे भी ज्यादा अच्छा professional बना सकते हैं बस आपको क्या करना है फ्रेपिक के website पर आना है और यहां के जितनी भी designs ह इसको देखना है और इसको आप अपनी पोस्ट के अंदर आपको क्या करना है लगाना है ठीक है उमीद करता हूं कि आपको यह वीडियो बहुत ही useful लगी होगी समझ में आया होगा कुछ नया सीखने को मिला होगा ठीक है तो मैं क्या करता हूं यह तो आप लोगों ने बना आप लिया है ठीक है यह तो बना लीजगा आप लोग भी इस चीच को ठीक है और मेरे को एक वाटसप में सेंड करतेजएगा अगर आ इससे भी अच्छा बना सकते है तो आप बनाईएगा जरूर मेरे को वाटसप पे जरूर SEND करियेगा मैं देखना चाहता हूं कि जितना मैंने अभी तक आपको सिखाया वो आप कितना सीख चुके हैं कितना आप आपको अभी आया है ठीक है ना तो जब उसे मेरे को WhatsApp पर शेयर करिएगा WhatsApp का नंबर आपके पास होगा ही अगर नहीं है तो description मिल जाएगा इंतर मत करिए ठीक है ना और इस वीडियो के साथ मैं आपको एक टास्क और देना चाहूँगा मैं चाहता हूँ यहाँ पर कि देखिए अभी यह जो आप classes ले रहे हैं फिलाल यह दिवाली के बाद की classes हैं ठीक है ना लाइव ले रहे हैं अभी आप लोग class है ठीक है जिसे हम लिखते हैं ना happy Christmas, happy Merry Christmas इस तरहिके से अप लिख दीजेगा STP Computer Education wishes you a happy Christmas या Merry Christmas इस तरहिके का एक post मेरे को आप लोग बना के दीजेगा ठीक है जिसका post सबसे अच्छा होगा मैं उसकी post को अपने YouTube चैनल की community post के अंदर 25 December को post कर दूँगा ठीक है ना तो यह उनीके लिए है जो अभी live हमारे session को देख रहे है और जो इसे offline देख रहे हैं live होने के बाद देख रहे हैं तो वो भी बना सकते हैं वो आने वाला जो त्योहाद होगा जब भी आप देख रहे हैं ना जैसे कि आप इसे holy time पे देख रहे हैं तो आप holy से related post मना सकते हैं और हमें whatsapp पे send कर सकते हैं अगर आप इस तरीके से करते हैं तो जिसका भी post में को अच्छा लगए है उसके post को हम लोग अपने youtube channel के community post में post करेंगे वो भी साथ में उसका नीचे यहां पे नाम भी लिख देंगे बागी आप भी अपने नाम अपने इस post में side में इस तरीक से लिख दीजेगा तो वहां पे हम डाल देंगे ठीक है तो उमीद करता हूँ आपके वीडियो सही से पसंद आया होगा अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो अपने friends में share कर दीजे और एक लाख subscriber कम सकम हमारे करवा दीजे आप लोगों से request है subscribe करिए काफी साही लोग तो हमारे वीडियो देखते हैं लेकिन subscribe नहीं करते हैं 30% लोगों ने सिर्फ हमारे चैनल को subscribe करें के रखा 70% लोग ऐसे हैं जिन्हें subscribe नहीं किया तो अभी button दबा दीजे red color का होगा button या फिर white color का होगा अगर dark mode यूज कर रहे हो YouTube का दो तो subscribe button को press कर दीजे आकि ऐसे ही बहुत से चीजे मैं आपो बहुत अच्छे सिखा सकूँ और आप भी सीख सकें ठीक है सो मिलते हैं next video में नए topic के साथ so thanks for watching our video have a nice day